हाँ, यह है एक dlink का राउटर जिसका मॉडल नंबर है D I R eight zero three. ये एक ओल्ड वर्जन का राउटर है। इसे हम wirelessly कैसे कनेक्ट करते हैं वो हम देखेंगे। आपके साथ भी ये प्रॉब्लम फेस आया होगा, आपका जो सेकेंडरी राउटर जिसे आप as a range extender use करना चाहते हैं वो आपके मेन राउटर से wirelessly कनेक्ट नहीं होता है, या फिर उसमें ऑप्शन ही नहीं होता है WDS या फिर repeater ब्रिज का, जिसके थ्रू आप अपने मेन राउटर से कनेक्ट कर पाएँ। तो यहाँ अगर आपको भी ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, आपका सेकेंडरी राउटर मेन राउटर से wirelessly कनेक्ट नहीं होता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, यहाँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको दूसरी वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Hello everyone, welcome back to information host. आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे आप कैसे अपने ओल्ड राउटर को एज ए repeater कनेक्ट कर सकते हैं और आपके वाईफाई नेटवर्क को आप बढ़ा सकते हैं। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन यहाँ सबसे पहले राउटर को आपको रीसेट कर देना है। अगर आपका राउटर किसी भी मोड पर configuration होगा तो ये डिफॉल्ट सेटिंग पर आ जाएगा। तो राउटर रीसेट कैसे किया जाता है, यहाँ आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां आप क्लिक करके देख सकते हैं कि राउटर कैसे रीसेट किया जाता है। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस राउटर को मैं लैपटॉप से कनेक्ट कर लेता हूं और इस राउटर को configuration करते हैं।
तो फ्रेंड, हमने हमारे राउटर को थ्रू LAN cable के लैपटॉप से कनेक्ट कर लिया है और यहाँ सर्च बार पर हमारे राउटर का जो आईपी एड्रेस है वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे और हमारे राउटर का आईपी एड्रेस है one ninety two dot one sixty eight dot one dot one. Okay, और उसके बाद एंटर आपको कर देना है। तो सिंपली एंटर करने के बाद यहाँ आपको यूजर नेम पासवर्ड पूछेगा, आप यहाँ पर एंटर कर देना है आपका यूजर नेम पासवर्ड और उसके बाद एंटर पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ आपको एडवांस पर क्लिक करना है और यहाँ सारे फीचर जो आपके राउटर के रहेंगे वो आपके शो कर लेंगे। ये जो फीचर्स हैं आपको नजर आ रहे होंगे, ये आपके जो नए वर्जन के राउटर आते हैं उनसे ये अलग होते हैं। नए वर्जन के जो राउटर हैं उन्हें आप बहुत ही इजीली wirelessly configuration कर सकते हो, लेकिन जो पुराने वर्जन के राउटर हैं उन्हें wirelessly configuration करना थोड़ा सा दिक्कत होता है। ओके, तो सिंपली आपको यहाँ कुछ भी नहीं करना है, यहाँ वायरलेस पर आप पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ आपको डुअल बैंड का ऑप्शन नजर आएगा, तो पहला मैं बैंड यहाँ पे चूज करता हूँ फाइव गीगाहर्ट्ज। यहाँ सिंपली क्लिक करता हूँ और उसके बाद आप ये देख सकते हैं यहाँ WDS का सेटिंग आपको मिलेगा। ओके, लेकिन जब इस पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको जो ऑप्शन है यहाँ पर एनेबल नजर आएगा। और जो साइट सर्वे है आप ये देख सकते हैं, इस पर भी जब आप क्लिक करोगे, साइट सर्वे पर जब आप क्लिक करोगे, यहाँ आपको जो राउटर आपके जो है मेन राउटर वो तो शो करेंगे, लेकिन यहाँ ऑप्शन आपको डिसेबल शो करेगा, जिसकी वजह से आप इस राउटर को एज ए WDS या फिर ब्रिज के थ्रू wirelessly configuration नहीं कर पाओगे। ओके, तो इसको wirelessly configuration करने के लिए सिंपली आपको यहाँ बेसिक पर क्लिक करना है और यहाँ आप जो चाहें आपके राउटर का नेम रख सकते हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ पे नेम चेंज नहीं कर रहा हूँ, तो सिंपली जो मोड है इस पर आपको क्लिक करना है। तो जो बाय डिफॉल्ट आपका ap आपका सिलेक्टेड होगा। अगर आप WDS के थ्रू कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ WDS setting पर जाके आप इसे configuration कर सकते हैं, लेकिन ये WDS का configuration होगा थ्रू मैक एड्रेस, ओके। यानी कि आपका जो मेन राउटर का मैक एड्रेस है वो आपको यहाँ पे पेस्ट करना होगा, लेकिन इसके जो सेटिंग होते हैं वो थोड़ा अलग हैं, वो हम बाद में देखेंगे। अभी इसे हम कनेक्ट करेंगे एज ए wirelessly बहुत ही इजी तरीके में, ओके। सिंपली आपको यहाँ पे जो क्लाइंट मोड है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लाइंट मोड पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ अप्लाई चेंजेस पर आपको क्लिक करना है। अप्लाई चेंजेस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका जो राउटर है यहाँ पर 20 सेकंड का टाइम आपसे लेगा, तब तक आपको वेट करना है। उसके बाद हम आगे के सेटिंग के बारे में जानेंगे। और यहाँ हमारा जो राउटर है वो कम्प्लीटली सेटिंग चेंज हो चुका है। तो सिंपली फिर से हमें यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड पूछ रहे हैं, तो हम यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड एंटर कर देते हैं। एंटर करने के बाद आपको यहाँ एंटर पर क्लिक करना है, ओके। तो फिर से आपको एडवांस पर जाना है और यहाँ आपको वायरलेस पर आना है। अगर आप सेम तरीके में इसे भी आप configuration कर सकते हैं, ओके। तो पहले हम ये configuration करेंगे, उसके बाद इस पर जाएंगे, ठीक है। तो मैं फिर से फाइव गीगाहर्ट्ज़ पर क्लिक करता हूँ। अभी हम क्लिक करेंगे साइट सर्वे पर, ठीक है। साइट सर्वे पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ साइट सर्वे पर क्लिक करना है और यहाँ आपको अभी देखेंगे ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्टेड का एनेबल नजर आता है, ओके। अभी आप इसे एज ए wirelessly configuration कर सकते हैं। यहाँ इसे आप wirelessly कनेक्ट कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं जो ऑप्शन है पहले हमारा डिसेबल था लेकिन अब एनेबल है, ओके। तो सिंपली ये जो नेटवर्क आपको नजर आ रहे हैं नदीम, ये सारे मेरे नेटवर्क हैं। तो मैं इस नेटवर्क पर क्लिक करता हूँ, इससे मुझे कनेक्ट करना है हमारे सेकेंडरी राउटर को, ठीक है ना। तो यहाँ सिंपली ये जो टिक है इस पर आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। तो फिर से सिंपली यहाँ आपको आपका उस राउटर का पासवर्ड आपको देना है जो आपके मेन राउटर का है, ठीक है ना। उसे आपको देकर यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो थोड़े ही सेकंड के बाद आपका जो राउटर है वो सेटअप हो जाएगा। लेकिन आप ये देख सकते हैं हमारे लैपटॉप पे यहाँ इंटरनेट एक्सेस नहीं हो रहा है। तो यहाँ हम जाएंगे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर, इसे भी configuration कर लेंगे। सिंपली फिर से आपको जाना है बेसिक सेटिंग पर और यहाँ ap mode होगा, इसे भी आपको क्लाइंट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे ऐसे टाइमिंग कंप्लीट हो जाएगा, फिर से हम इसे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर configuration कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे हमारे राउटर पर इंटरनेट एक्सेस होता है या नहीं। हमारा जो राउटर है वो सेटअप हो चुका है। तो सिंपली फिर से हम यहाँ पे एडमिन पासवर्ड दे देंगे, ओके। देने के बाद एंटर पर आपको फिर से क्लिक कर देना है और एडवांस चूज करना है और यहाँ हम क्लिक करेंगे वायरलेस पर और इस बार हमारा configuration होगा 2.4 गीगाहर्ट्ज़, ओके। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और फिर से आपको जाना है यहाँ पे साइट सर्वे पर और साइट सर्वे पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है।
तो आप ये देख सकते हैं अभी जो वायरलेस नेम है ये हमें ज़्यादा शो कर रहा है, लेकिन जब हम 5 गीगाहर्ट्ज़ पर configuration कर रहे थे वहां हमें सिर्फ तीन नेटवर्क वाईफाई का ही शो कर रहा था, क्योंकि जो 5 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड का जो कनेक्शन होता है उसका जो वाईफाई कवरेज है वो कमती होता है। ओके, तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आप ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें शो कर रहा है। तो सिंपली हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है, सेम सेम हमारा जो एस एस I D पे हम configuration करना चाहते थे उस पर हमको क्लिक कर देना है। यहाँ मैं टिक कर लेता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ हमें फिर से पासवर्ड दे देना है सेम हमारे मेन राउटर का, ओके, और देकर आपको यहाँ कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। फिर से ये वेट करेगा, आपको थोड़ा से सेकेंड आपको पूछेगा, ओके, आपको वेट करना है, राउटर को आपको ऑफ नहीं करना है। तो सिंपली ये हो जाने के बाद फिर हम इसका configuration कैसे हुआ है कि नहीं और हमारे राउटर पर इंटरनेट एक्सेस होता है या नहीं वो हम देखेंगे। तो आप ये देख सकते हैं हमारा जो राउटर है वो कंप्लीटली यहाँ पे सेटअप हो चुका है, लेकिन अभी भी इंटरनेट हमारे लैपटॉप पर एक्सेस नहीं हो रहा है। तो सिंपली यहाँ रिबूट पर आपको क्लिक करना है, या फिर रिबूट पर अगर आप क्लिक नहीं कर रहे हो राउटर को आपको रीस्टार्ट करना है, ओके, रीसेट नहीं करना है, रीस्टार्ट करना है। राउटर को ऑन ऑफ कर देना है, आपको ऑफ करना है राउटर को 15 सेकेंड या फिर 10 सेकेंड के बाद अगेन आपको राउटर को ऑन कर देना है। तो यहाँ आप रिबूट पर क्लिक कर सकते हैं या फिर आप राउटर को रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। तो चलो राउटर को मैं रीस्टार्ट यहाँ पे कर देता हूँ, उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे हमारा इंटरनेट एक्सेस होता है या नहीं। तो यहाँ अब आप देख सकते हैं जैसे ही हमने राउटर को यहाँ रीस्टार्ट किया हमारा जो इंटरनेट है यहाँ पे एक्सेस हो रहा है हमारे लैपटॉप पर। ओके, सो सिंपली हमारे राउटर पर इंटरनेट एक्सेस हो या नहीं ये चेक करने के लिए मैं आपको यहाँ पे कुछ भी एक्सेस करके दिखा देता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे यूट्यूब ले लेता हूँ और यहाँ हम चेक करेंगे हमारा यूट्यूब चल रहा है या नहीं। आप ये देख सकते हैं हमारा जो इंटरनेट है यहाँ पे एक्सेस हो रहा है। ओके, तो सेम इसी तरीके का आप अपने ओल्ड राउटर को एज ए wirelessly configuration कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप राउटर को configuration करना है आपको एक चीज का ध्यान रखना है, आपके राउटर का आईपी एड्रेस अलग होना चाहिए आपके मेन राउटर से। मेरे केस में मेरे मेन राउटर का आईपी एड्रेस अलग था, इसलिए मैंने आईपी एड्रेस चेंज नहीं किया। अगर आपके केस में आईपी एड्रेस आपका सेकेंडरी राउटर का और मेन राउटर का आईपी एड्रेस सेम हो रहा है तो आपको आईपी एड्रेस चेंज करना जरूरी है। ओके।
आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो हम आप सभी तक हमेशा लाते रहें। या फिर अगर आपको जानना है कि दो टीपी लिंक के राउटर को कैसे wirelessly कनेक्ट किया जाता है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आपको और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए राउटर के बारे में तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, आपको उसका रिप्लाई जल्द मिलेगा।